दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं, लड़का हो या लड़की, बच्चा हो या बूढ़ा आप सभी को इसके बारे में पता होना चाहिए हमारे रोजाना इस्तेमाल में आने वाली चीजों को आखिर कैसे बनाया जाता है। आएए देखते हैं फेर अन लवली फेरनस क्रीम को फैक्ट्रियों में कैसे तयार करके हम तक पहुँचाया जाता है। सबसे पहले एक बड़े से बॉयलर में आईसेप्रोपल मिरी स्टेट, सेटल अलकहौल, अवो बेंजोन, फनोक्सी एथिनॉल, अलों ट्वैन, स्टियारिक आसर, नायसीनमाइड और ग्लिसरन एक निश्चित अनुपात में डाल कर 30 मिनट तक सब मिश्रनों को अच्छे से अब ब्लेंडिंग प्रोसेस पूरी होने के बाद यह सारे मिश्रन क्रीम के रूप में आते ही लैब में टेस्टिंग के लिए भेज दिया जाता है, जहां कुछ डॉक्टरों की टीम क्रीम के नमूनों को बारी-बारी से जाच करते हुए आगे मशीन में जाने के लिए अप भेजा जाता है जहां च्यूब पर एक्सपाइरी और मैनुफेक्चरिंग डेट के साथ लॉट नमबर भी प्रिंट किया जाता है, अब मशीन के दूसरी तरफ बड़े ही खूबसूरत तरीके से कुछ नोजल द्वारा इन खाली ट्यूब्स में बारी-बारी से फैनस क्रीम भरा जाता है, दोस्तों यह मशीन एक मिनट में 480 ट्यूब और एक घंटे में 28,800 ट्यूबों को नौन स्टॉप भरते रहता है, अब इन ट्यूब की फॉज को मशीन द्वारा ही सील किया जाता है, और फाइनली रैडी हुए ट्यूब को फेर अन लवली के इन शानदार फेर अन लवली फेनस्क्रीम में तरह तरह की जहरीली किसम की जैसे हाइड्रोक्विनोन स्टीरोइड मर्क्यूरी पाई गई जो कि तवचा के लिए बहुत हानिकारक है, ज्यादा से ज्यादा नुकसान यह ड्राइ स्किन वालों को पहुँचाता है, जैसे कि तवचा का ला लाइक और सबस्क्राइब जरूर कर दे